All right, belief system. Belief system एक तो हमें बना सकता है या फिर मिटा सकता है। मिटा सकता है आपकी अभी तक जो भी आपने प्रिपरेशन करी है, अभी तक आपने जो भी हार्डवर्क अपना इन्वेस्ट किया है GATE प्रिपरेशन के लिए, वो सारी चीज़ें एक मोमेंट में मिट सकती है अगर आपका बिलीफ सिस्टम स्ट्रांग नहीं होगा तो। ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा अपनी आगे की प्रिपरेशन बहुत motivation के साथ बढ़ाने के लिए। और एक मैं आपके साथ एक स्टोरी शेयर करने वाला हूँ। ये स्टोरी शायद से बहुत लोगों ने सुनी भी होगी, पर बहुत लोगों ने नहीं भी सुनी होगी। तो जिन्होंने अभी तक ये स्टोरी नहीं सुनी है उन लोगों को मैं एक हाथी की स्टोरी सुनाना चाहता हूँ। ये स्टोरी आपको अपने GATE की प्रिपरेशन में और अभी तक आपकी लाइफ की जो भी जर्नी है, जितने भी आपने फेलियर एक्सपीरियंस किए हैं, वो सारे आपको दिखाई देंगे और उसके इररिस्पेक्टिव आप आगे बढ़ पाओगे। ये स्टोरी एक हाथी की। एक हाथी बहुत ही ज़्यादा छोटा था, तब वो काफ़ी शैतान था, तो उसके मालिक ने उसे एक रस्सी से बांध दिया, दिया था और वो रस्सी बहुत स्ट्रांग थी। वो उसके एज के हिसाब से बहुत स्ट्रांग थी, वो रस्सी को तोड़ के भाग नहीं पाता था। तो वो हमेशा कोशिश करता था, उसका मन करता था कि मुझे इस रस्सी को तोड़ना है। वो काफ़ी ट्राई करता था, बहुत उसने जान लगा के ट्राई किया था। हम बोलते हैं ना कि हमें बहुत ज़्यादा ट्राई करनी चाहिए, अनलिमिटेड कोशिश करनी चाहिए, उसके बाद हमें हार माननी चाहिए। तो वही हाथी ने किया था। वहाँ पे बहुत कोशिश की थी, बहुत अनलिमिटेड अपना एफर्ट्स लगाया था उस रस्सी को तोड़ने के लिए, अपनी रस्सी को तोड़ के आगे जाने के लिए, पर वो नहीं जा पाता था। तो जैसे जैसे एज बढ़ती गई वो कोशिश करता रहा, पर वो नाकामयाब होता रहा। जैसे जैसे नाकामयाब होता रहा उसकी कोशिशें कम होती गई। तो जैसे जैसे कोशिशें कम होती गई, एक ऐसा पॉइंट आ गया जब उसने मान लिया था कि मैं इस रस्सी को तोड़ नहीं सकता। तो जब भी उसका मालिक उसे उसी रस्सी से बांधता था, उसने कोशिश ही करना बंद कर दिया। एक टाइम आता है उसके एज में जब वो काफ़ी ताकतवर बनता है और दीवार को भी तोड़ सकता है। उसकी, उसे पता है कि मैं दीवार को भी तोड़ सकता हूँ, उसे बिलीफ है कि मैं दीवार को तोड़ सकता हूँ, पर उसका एक अंदर ही अंदर एक बिलीफ ये भी था कि वो रस्सी को नहीं तोड़ सकता। तो रस्सी को तोड़ने के लिए ट्राई ही नहीं कर रहा था। बचपन में उसका पोटेंशियल नहीं था, तब वो नाकामयाब हो रहा था। आज उसका पोटेंशियल है, पर बचपन में फेलियर के कारण वो आज भी कोशिश नहीं कर रहा है, क्योंकि उसका एक बिलीफ है कि इस रस्सी में अपना मैं अगर पोटेंशियल इन्वेस्ट करूंगा तो मैं नाकामयाबी होने वाला हूं, तो मैं क्यों इन्वेस्ट करूं। ये स्टोरी हमें काफ़ी ज़्यादा सीख देती है कि हमेशा हम अपने पास्ट के फेलियर्स के बेसिस पे ये जज कर लेते हैं खुद को कि मैं हम अपने लाइफ में कभी भी किसी कंपटीशन में जीत ही नहीं सकते। हमारे पेरेंट्स से जजमेंट ले लेते हैं, हमारे टीचर से हमारे जजमेंट ले लेते हैं, हम खुद हमारा जजमेंट लिए ये ले लेते हैं। मैं तो कहता हूँ बाकी लोगों का जजमेंट इतना मैटर भी नहीं करता, पर अगर हम खुद ही मानेंगे कि मैं पास्ट में एक रस्सी को नहीं तोड़ पाया था, तो आज मैं इतना बड़ा हो गया हूँ, आज मैं इतना ज़्यादा मैच्योर हूँ, मेरा इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटी नेक्स्ट लेवल पे है, तो क्या मैं आज भी इस रस्सी को नहीं तोड़ सकता? क्या मैं आज मुझे इस रस्सी को तोड़ने की कोशिश नहीं करनी चाहिए?
कभी तो ऐसा एक पॉइंट आएगा जब आप उस रस्सी को तोड़ सकते हो। वो तब तोड़ सकते हो जब भी हर दिन ट्राई करते रहोगे। बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कोशिश करना। कोशिश तब तक करते रहो जब तक आप नाकामयाब ना हो जाओ। इसका मतलब ये नहीं है कि एक बार नाकामयाबी की एक लिमिट है। नाकामयाबी की कोई लिमिट नहीं है। ये एक ऐसी रेस है जो एक सर्कल में आपको भागना है, पर कितने मीटर भागना है आपको किसी ने बताया नहीं है। लाइफ की रेस ऐसी ही है, एक सर्कल में आप भाग रहे हो। कोई इंसान सोचता है कि ये 400 मीटर की रेस थी तो 400 मीटर के बाद वो अपना अटेम्प्ट करना बंद कर देता है, अपनी कोशिश करना बंद कर देता है, क्योंकि वो 400 मीटर में जीत नहीं पाया था। पर हो सकता है लाइफ ने आपके लिए सक्सेस का रेस 800 मीटर का बनाया था। हो सकता है अभी सेकेंड राउंड जस्ट बचा था, पर आपने कोशिश ही नहीं की वापस भागने की। जब बाकी लोग थकने वाले थे तब हो सकता है आप में उतनी एनर्जी थी। आप नहीं बता सकते लाइफ में कभी आपके लिए सक्सेस किस इंस्टेंट के बाद रखा है। हो सकता है आप दीवार के, दीवार है, दीवार के यहाँ पे खड़े हो और आपको लग रहा है कि ये दीवार बहुत बड़ी होगी, पर दीवार के उस पार तो नहीं देख सकते ना। हो सकता है दीवार के यहाँ पे ही सक्सेस आपका रखा हो, पर आपने दीवार तोड़ने के लिए कोशिश ही नहीं करी थी। बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है हर दिन आगे बढ़ते रहना, चाहे रेंगते हुए बढ़ो, चाहे भागते हुए बढ़ो, चाहे चलते हुए बढ़ो, पर बहुत ज़्यादा होता है ज़रूरी आगे बढ़ते रहना। आपके कितने भी मार्क्स आने दो, आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं बनते हो, आपकी प्रिपरेशन बहुत बकवास हो, कुछ भी हो, हमें कोशिश करते रहना है। और जो इंसान कोशिश करते रहता है उसे सक्सेसफुल होने से कोई नहीं रोक सकता। ये मैं अपनी लाइफ से इम्प्लीमेंट करके मैं आपको बता रहा हूँ, ये सिर्फ स्टोरी नहीं है। कोशिश करते रहना है, बहुत ज़रूरी है। तो मैं होप करता हूँ मुझे ज़्यादा और कुछ बातें बताने की ज़रूरत नहीं है। अपना कोशिश करते रहो GATE 2021 exam तक। GATE 2021 exam में नहीं हुआ तो भी हम आगे बढ़ते रहेंगे। हो सकता है हमारे लिए ऑल इंडिया रैंक 1 लिखा हो, इसलिए भगवान ने आपको GATE exam में फेलियर कर दिया था, पर हमें कोशिश करते रहना है। कोशिश करोगे तो पक्का सक्सेसफुल होगे, अगर कोशिश नहीं करोगे तो कैसे ही जीतोगे। रेस 400 मीटर की कि 800 मीटर की है कि 1600 मीटर की है, आपको कोई नहीं बता सकता। आपकी रेस, हर इंसान की रेस अलग-अलग है। हर इंसान का लाइफ का बर्थ टाइम अलग होता है, डेथ टाइम अलग होता है। तो सक्सेस एक इंस्टेंट में ही सभी को मिलने, एक ही इंस्टेंट पे सक्सेस सभी के लिए कैसे डिफाइन हो सकता है? जब हमारा बर्थ हर इंसान का अलग-अलग टाइम पे है, तो सक्सेस किसी एक exam के एक दिन में आप कैसे अचीव कर सकते हो? हो सकता है आपके लिए कोई दूसरी exam बनी हो, हो सकता है आपके लिए कोई दूसरा अटेम्प्ट बना हो, हो सकता है आप, आप पास्ट में GATE में फेलियर हुए हो, इस बार आपके लिए सक्सेस लिखा हो। आप बता नहीं सकते, कुछ भी नहीं बता सकते। लाइफ काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेन है। तो फेलियर के जितने चांसेस है उतने ही ज़्यादा आपके सक्सेस के भी चांसेस है। और अगर आप मेहनत करोगे, आगे बढ़ते रहोगे, तो सक्सेस के ज़्यादा चांसेस है। क्योंकि काफ़ी लोग क्या करते हैं, हार मान जाते हैं।
ये आपको समझना ज़रूरी है। आपको हार नहीं मानना है, आगे बढ़ते रहना है। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। टिल then bye. और अगर आप में से किसी को पर्सनल कंसल्टिंग चाहिए होगी, नीचे दिए हुए मेल आईडी पे मेल करो। मैं गारंटी देता हूँ मैं अपना बेस्ट दूंगा आप लोगों को मोटिवेट रखने के लिए, आप लोगों की हर एक प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। Till then bye.